अब देखिए इसी को समझने के लिए एक एक्सपेरिमेंट करते हैं कि यह एक बॉल है इसको छप पे ले जाए रूप पे और वहां से उस बॉल को धक्का दे थीक है नीचे गिरा है तो नीचे गिरा है यह माल लिया जाए यह बॉल का इनिस्यल पोजिसन है और यह फिर टाइम टी के बाद यहां पर अगर टाइम टी इसकोल टू बन कर दें इसे तो इस पोजिशन पर है टी इसकोल टू दूसरे सकिन पर इस पोजिशन पर है और टी इसकोल टू ठी पर यह ग्राउंड को टच करता है ठीक है तो इसके लिए एक आपने फिशिक से फर्मूला पढ़ा है अगर फ्रीपॉल अंडर ग्रैविटी एस बराबर यू टी प्लस हाफ एटी इसकोल है तो यहां पर इसको हम डराइव करते हैं आगे इसके लिए तो एस बराबर यू के वैल्ली यहां जिरो हो जाएगी इन्टू प्लस हाफ यह जब प्रीपॉल हो रहा है मतलब एक जगा एक्सेलेशन ड्यूटी ग्राविटी यहां पे जी होगी जी टी स्क्वाइर तो एस बराबर क्या हो जाएगा हाफ जी टी स्क्वाइर ठीक है एसको अब हाफ जी की वैल्यू हम रख देते हैं 9.8 इंटू टी स्क्वाइर 4.9 टी स्क्वाइर एस बराबर एसको अब इसके लिए हम करते हैं एस को हम दी से कर देते हैं डी इसकोल टू 4.9 टी स्क्वाइर डी डिस्टेंस है ठीक है अब देखिए इस वाले फॉर्मूले से अगर हम इसको करते हैं और इसको फिर और ये 4.9 इसको अप्रॉक्सिमेटली लिखेंगे तो 5T स्कॉयर होगा ठीक है अब डिस्टेंस अब जानना है कि इस जगा पे इस बॉल की डिस्टेंस क्या है तो क्या करेंगे सिंप्लियम डी इसकोल टू 5T के वैलू रख देंगे 1 कॉल स्कॉयर या 5 डिस्टेंस मीटर में होता है 5 मीटर यहाँ पे बॉल जब टी का टाइम टी 1 होगा तो बॉल इसको छत से 5 मीटर के दूरे पे आ जाएगा यहाँ पे इसका इसरे वाले के लिए कर दें डी इसकोल टू 5 इंटू 2 का होल स्कॉयर 5 इंटू 4 इसकोल टू 20 मीटर यहाँ पे 20 मीटर होगा कि अब देखिए कि मैंने डिस्टेंस निकाल दिया टाइम मेरे पास है तो अब हम क्या करेंगे अगर निकालते हैं तो हमारा यह डिस्टेंस क्या है 5 इनिस्टेंस क्या है 0 मैंनस 0 क्या है अपना 1 और T1 क्या था सीरो तो यह क्या आजाएगा 5 अपाउंट 1 इस पर टू 5 मीटर पर सेकेंड यह T1 अगर कोई आपसे पूछे जाए कि 1 सेकेंड में इस बॉल के स्पीड क्या है इस बॉल के स्पीड होगी 5 मीटर पर सेकेंड यह तो हो गया जेनरलाइस फर्मूला के थूरू हमें किसी भी मूविंग अबजेक्ट का हम एक्जाक्ट टाइम पर हम स्पीड निकाल सकते हैं लेकिन यह हर बार इतना आसान नहीं होता जितना हम सोचते हैं तो इसी चीज़ के लिए हम कैल्कुलस पढ़ते हैं और कैल्कुलस में धेर सारे सेक्षंस हैं जैसे कंटिन्यूटी डिफ्रेंसिबिलिटी डिफ्रेंसियेशन इंट्रिगेशन हाइर और डिफ्रेंसियेशन इसके पार्ट है तो हम सबसे पहले